Guys welcome back to our channel DK pharma tutorials. Guys तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं sulfonamide के बारे में। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियो की हर नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो गाइस आइए बिना देर के स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक को। Guys sulfonamide first anti microbial agent होता है जो कि पायरोजेनिक बैक्टीरिया के अगेंस्ट जो है अपना इफेक्ट शो करता है। तो गाइस पायरोजेनिक बैक्टीरिया का मतलब होता है ऐसे बैक्टीरिया जो कि हमारे बॉडी में फीवर प्रोड्यूस करते हैं। तो गाइस sulfonamide को सबसे पहले नाइनटीन थर्टी नाइन में जरहार्ड डोमेक ने डिस्कवर किया गया था, किया था प्रोन्टासिल रूब्रम को, ठीक है। तो ये प्रोन्टासिल रूब्रम जो है वो फर्स्टली डेवलप sulfonamide है जिसको जरहार्ड डोमेक ने डिस्कवर किया था। Sulfonamide गाइस सल्फोनिलामाइड का डेरिवेटिव्स होता है, मतलब इसी से इसको ही डिराइव्ड किया गया है। Sulfonamide एक बैक्टीरियोस्टेटिक एजेंट होता है जो कि gram positive and gram negative दोनों ही तरह के माइक्रो ऑर्गेनिज्म के लिए काफ़ी इफेक्टिव होता है, इसलिए इसको हम ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक भी बोलते हैं। Sulfonamide जो है इस पैरा अमीनो बेंजोइक एसिड का स्ट्रक्चर एनालॉग होता है। तो गाइस ये है इसका इंट्रोडक्शन। देन अब हम देखते हैं इसका mechanism of action. तो गाइस sulfonamide जो है बेसिकली बैक्टीरियोस्टेटिक नेचर का होता है एंड ये फोलिक एसिड के सिंथेसिस को इनहिबिट करके के अपना एक्शन शो कर देता है। तो ये बेसिकली फोलेट सिंथेस एंजाइम की एक्टिविटी को रोक देता है, जिसके कारण जो है डीएनए आरएनए का सिंथेसिस जो है वो नहीं हो पाता, क्योंकि फोलेट सिंथेस जो है वो रिस्पॉन्सिबल होता है डीएनए एंड आरएनए के सिंथेसिस के लिए, जो कि बैक्टीरिया के ग्रोथ के लिए उसको हेल्प करता है। तो गाइस अगर डीएनए एंड आरएनए का सिंथेसिस नहीं हो पाएगा तो बैक्टीरिया का ग्रोथ जो है वो इनहिबिट हो जाएगा एंड अपना वो फिर बैक्टीरियोस्टेटिक एक्शन शो करेगा। तो सबसे पहले देखते हैं हम इसको, ठीक है। तो PABA and glutamate and pteridine ये तीनों मिलके जो है फोलेट सिंथेस एंजाइम के प्रेजेंट में डिहाइड्रोफोलिक एसिड का सिंथेसिस करते हैं। देन डिहाइड्रोफोलेट रिडक्टेस के प्रेजेंट में टेट्राहाइड्रोफोलिक एसिड का सिंथेसिस होता है। देन यहाँ से फिर डीएनए एंड आरएनए का सिंथेसिस होता है, जो कि बैक्टीरिया के ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। लेकिन हम sulfonamide का यूज़ करके इस फोलेट सिंथेस के रिडक्टेस एंजाइम को, मतलब फोलेट सिंथेस एंजाइम को की एक्टिविटी को रोक देते हैं, जिसके कारण डिहाइड्रोफोलिक एसिड का सिंथेसिस नहीं होगा एंड टेट्राहाइड्रोफोलिक एसिड का सिंथेसिस नहीं होगा, फिर अल्टीमेटली डीएनए एंड आरएनए का सिंथेसिस जो है वो इनहिबिट हो जाएगा। गाइस ये एक रेट लिमिटिंग स्टेप है, अगर हम इसमें किसी भी एक स्टेप को स्टॉप करेंगे तो यहाँ से हमारा फाइनल स्टेप जो है ऑटोमेटिकली जो है वो स्टॉप हो जाएगा। तो जो है sulfonamide जो है वो फोलेट सिंथेस को रोक देगा, जिसके कारण डीएनए एंड आरएनए का सिंथेसिस नहीं होगा। तो गाइस ये था इसका mode of action. देन अब हम देखते हैं इसका फार्माकोकाइनेटिक। तो गाइस इसका एब्जॉर्प्शन जो है वो बेसिकली ओरली होता है एंड इसका डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो प्लेसेंटा हो गया, सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड में वाइडली डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं। इसका मेटाबॉलिज्म होता है लीवर में एसिटाइलेशन के थ्रू एंड ये जो है रीनली ये जो है एक्सक्रेट होते हैं। तो ये था इसका फार्माकोकाइनेटिक्स। देन अब हम देखते हैं इसका इंडिकेशंस, ठीक है। तो इसका यूज़ हम basically typhoid and paratyphoid fever के लिए करते हैं, acute and chronic urinary tract infections के लिए करते हैं, गट स्टरलाइजेशंस के लिए करते हैं, डर्मेटाइटिस के लिए बर्न पेशेंट में इसका यूज़ किया जाता है, एंड बेसिलरी डाइसेंट्री में, है ना, मलेरिया में, अनकॉम्प्लिकेटेड गोनोरिया में इसका यूज़ किया जाता है। तो ये है इसके कुछ यूसेस, ठीक है, जिसका यूज़ जिसके जिसके लिए हम यूज़ करते हैं sulfonamide का। तो गाइस अब हम देखेंगे इसके एडवर्स इफेक्ट। तो गाइस इसका एडवर्स इफेक्ट आप याद रख सकते हैं सल्फा से। तो सल एस मतलब हो जाएगा स्टीवन जॉनसन सिंड्रोम, जो कि एक हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शंस होती है। सेकंड हो गया यूरिन प्रेसिपिटेट, ठीक है, तो इसको हम बोलते हैं crystalluria and folic acid synthesis भी ब्लॉक हो जाएगा, ठीक है। तो ये है इसके एडवर्स इफेक्ट। देन इसका कॉन्ट्राइंडिकेशन देख लेते हैं हम। तो ये जो है बेसिकली प्रेग्नेंट जो वुमेंस रहती हैं, ठीक है, वो इसका यूज़ नहीं कर सकते हैं। प्रीमेच्योर इन्फेंट्स, तो इस केस में इसका यूज़ नहीं किया जाता है। एंड ड्रग इंट्रैक्शन देख लेते हैं हम इसका, ठीक है। तो जो हमारा sulfonamide होता है ये फेनाइटोइन हो गया, मेथा मेथोट्रेक्सेट हो गया, ओरल एंटीकोगुलेंट्स हो गया एंड हाइपोग्लाइसेमिक एजेंट, तो इन सब के मेटाबॉलिज्म को इनहिबिट कर देते हैं। तो गाइस ये था sulfonamide. एंड अब हम देखते हैं कॉट्रीमॉक्साजोल्स के बारे में। तो गाइस cotrimoxazole जो है वो ट्राईमेथोप्रिन एंड सल्फो सल्फा मेथोक्साजोल का कॉम्बिनेशन होता है, ठीक है। इसका डोज रेशियो होता है फाइव टू वन, ठीक है। तो ये इसका डोज रेशियो होता है। तो गाइस इसके कॉम्बिनेशंस के हम एडवांटेजेस देखते हैं कि अब जब हम ट्राईमेथोप्रिन हो गया एंड सल्फामेथोक्साजोल इन दोनों को कॉम्बिनेशंस में लेते हैं तो इसके क्या एडवांटेजेस है, ठीक है। तो जो हमारा सल्फोमेथोक्साजोल हो गया एंड ट्राईमेथोप्रिन, वो दोनों की दोनों जो है वो बैक्टीरियोस्टेटिक नेचर के होते हैं, लेकिन अगर हम इसका कॉम्बिनेशन में यूज़ करते हैं तो ये बैक्टीरियासाइडल इफेक्ट जो है वो शो करते हैं। एंड इन दोनों का जो हाफ लाइफ होता है बिल्कुल ही सिमिलर होता है, इसलिए इसको कॉम्बिनेशन में यूज़ किया जाता है। जो ट्राईमेथोप्रिन होता है वो ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस कर देता है, लेकिन जो हमारा सल्फामेथोक्साजोल जो है वो क्रॉस नहीं कर पाता है। ट्राईमेथोप्रिन जो है वो बैक्टीरियल डिहाइड्रोफोलेट रिडक्टेस जो है उसके साथ बाइंड हो जाता है होस्ट डिहाइड्रोफोलेट रिडक्टेस के कंपैरिजन में मोर स्ट्रांगली, ठीक है। तो ये है इसका एडवांटेजेस। तो अब हम देखते हैं इसका mode of action. तो गाइस जो हमारा cotrimoxazole होता है वो बेसिकली डिहाइड्रोफोलेट रिडक्टेस एंजाइम की एक्टिविटी को रोक देता है, जिसके कारण डीएनए एंड आरएनए का सिंथेसिस जो है वो इनहिबिट हो जाता है। तो गाइस जैसे कि आप वहाँ से फिर से देख सकते हैं कि जैसे कि पाबा हो गया, ग्लूटामेट एंड पिट्रिडिन से फोलेट सिंथेसिस एंजाइम के प्रेजेंट में डिहाइड्रोफोलिक एसिड का सिंथेसिस होता है। देन यहाँ से डिहाइड्रोफोल फोलेट रिडक्टेस के प्रेजेंट में टेट्राहाइड्रोफोलिक एसिड का सिंथेसिस होता है। देन फिर यहाँ से डीएनए एंड आरएनए का सिंथेसिस होता है। तो हमने sulfonamide का यूज़ करके इस फोलेट सिंथेसिस एंजाइम की एक्टिविटी को रोकते हैं एंड हम cotrimoxazole का यूज़ करके इस डिहाइड्रोफोलेट रिडक्टेस के एंजाइम की एक्टिविटी को रोकते हैं। तो गाइस हमारा मेन एम यही है कि हम डीएनए एंड आरएनए के सिंथेसिस को इनहिबिट करना, ताकि हमको बैक्टीरियोस्टेटिक इफेक्ट जो है वो मिले एंड हमारा जो बैक्टीरिया एंड जो बैक्टीरिया है उसका ग्रोथ ना हो पाए, ठीक है। तो अगर हमने यहाँ पे स्टॉप नहीं किया इसके इसके, इसको तो हम यहाँ पे इसका इफेक्ट जो है वो रोक सकते हैं। अगर हमने फोलेट सिंथेस की एक्टिविटी को नहीं रोक पाया तो हम डिहाइड्रोफोलेट रिडक्टेस उसकी एंजाइम की एक्टिविटी को रोक के हम इसको इनहिबिट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये है इसका mode of action. तो अब हम देखेंगे इसका फार्माकोकाइनेटिक्स। तो गाइस ये जो है रैपिडली एब्जॉर्ब होते हैं आईवी रूट से, ठीक है। एंड इसका पार्शली मेटाबॉलिज्म होता है लीवर में एंड ये जो है यूरिन के थ्रू एक्सक्रेट होते हैं। तो ये है इसका फार्माकोकाइनेटिक्स। तो अब हम देखते हैं इसका थेरेप्यूटिक यूज़। तो गाइस इसका use basically urinary tract infections के लिए किया जाता है, रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शंस के लिए, टाइफाइड फीवर के लिए यूज़ किया जाता है एंड बैक्टीरियल डायरिया के लिए यूज़ किया जाता है एंड वूपिंग कफ के लिए इसका यूज़ किया जाता है। तो ये है इसके थेराप्यूटिक यूज़। एंड अब हम देखते हैं इसके एडवर्स इफेक्ट। तो इसका एडवर्स इफेक्ट है megaloblastic anaemia, bone marrow depression, nausea, vomiting and stomach stomach ache, ठीक है। तो ये जो है इसके एडवर्स इफेक्ट है। तो गाइस आई होप सो ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छे से क्लियर हो गई होगी। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ एंड इसी तरह की वीडियोस को देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ। Thank you.